आए दिन किसी ना किसी कारण को लेकर स्कूल भी सुर्ख्यों में आए रहते हैं और कोई ना कोई कारणामा सुनने को मिली जाता है ऐसा ही एक मामला लुधिहाना से आरेस मोडल स्कूल से लापर वाही का मामला सामने आया बता दी कि आप विधाय गोगी ने आज आरेस मोडल स्कूल पर अचानक से दोरा किया इस दोरान स्कूल में पड़े डस्ट बिन में बच्चों को देने वाली दवाई जो की अभी तक एकसपाइर भी नहीं हुई थी अभी उसकी वैलिडिटी दो हजार चोबिस तक थी और ये दवाई कूड़ेदान में मिली आपको बिता दे की विधाय गोगी ने कहा कि स्कूल परशाशन ऐसा करके एक तरफ तो बच्चों की सेहत के साथ खिलवाड करी रहा है और दूसरी तरफ सरकार को भी चूना लगा रहा है कोगी ने कहा कि सरकार दवाईयों को बिना किसी वज़ा फैकने और बच्चों की सेहत के साथ खिलवाड करने के चलते उन्होंने एक्षन लेते हुए डियो अफसर को स्कूल की मानेता खतम करने की शिकायद दर्च करवा दी गई है वहीं इस दोरान स्कूल परशाशन से बादचित करने की कोशिच की गई तो प्रिंसिपल ने साफ इंकार कर दिया लुध्याना से विक्की शर्मा की रिपोर्ट आए दिन किसी ना किसी कारण को लेकर स्कूल भी सुर्ख्यों में आए रहते हैं और कोई न कोई कारणामा सुनने को मिली जाता है ऐसा ही एक मामला लुध्याना से RS 모ल स्कूल से लापर वाही का मामला सामने आया बता दी कि आप विधाय गोगी ने आज RS 모ल स्कूल पर आचानक से दोरा किया प्रशाशन ऐसा करके एक तरफ तो बच्चों की सहत के साथ खिलवाड करी रहा है और दूसरी तरफ सरकार को भी चूना लगा रहा है कोगी ने कहा कि सरकार दवाईयों को बिना किसी वज़ा फैकने और बच्चों की सहत के साथ खिलवाड करने के चलते उन्होंने एक्शन लेते हुए डियो अफसर को स्कूल की मानेता खतम करने की शिकायद दर्च करवा दी गई है वहीं इस दोरान स्कूल प्रशाशन से बादचित करने की कोशिच की गई तो प्रिंसिपल ने साफ इंकार कर दिया लुध्याना से विक्की शर्मा की रिपोर्ट